करिश्म सिंग आप अच्छे से जानती हैं कि हमें वाइलेंस बिलकुल नहीं पसंद, वाइलेंस के तरीके से जुर्म खत्म नहीं होते हैं ये बात हम आपको कौन सी बाशा में समझाएं लेकिन किसी को भी समझाने का क्या फाइदा जब हम अपने ही डिपार्टमेंट के लोगों को समझ नहीं पाएं उनका भरोसा नहीं जीत पाएं, इस थाने में अब भी हमारे साथ विश्वासगात होता है, हमारे साथ धोका होता है, मुख्वीरी की जाती है इस थाने की जब हम अपने ही डिपार्टमेंट के लोगों को समझा नहीं पा रहे हैं, तो कोई और लड़ाई क्या लड़ेंगे? एक मिनट मैडम सर, आपको लगता है कि हम धोके बाज हैं? आपको लग रहे हम वो मुखबीर हैं, जो यहां की बाते वहां करते हैं? मैडम सर, नहीं यहां आपको लगता है कि हम वो दोखेवाज इंसान हैं, जो आपको धोका दे रहे हैं या चल कर रहे हैं आपके साथ, इस्थाने के साथ, इन सब के साथ, आपको ऐसा लगता है, वो भी सिरफ उस इंसान के लिए, जो हमारी वर्दी पर उंगली उठा रहा था तो हमने उसके एहंकार के उंगली को मरोड दिया, तो इस पर आपको गुसा है, बहुत सही नाम से नवाज है मैडम सर, आज आपने हमारी इमानदारी को, हमारी करमत ताखो, बहुत बढ़िया नाम दिया है आपने हमारी निष्टा को, और बहुत बड़े अलंगकार से और इसका दर्ध हम जिन्दिकी भर नहीं बुलेंगे, कभी भी नहीं जै वाह, क्या बात है, क्या टेलेंट है, अरे इतना टाइम तो खाली जाल पर ही रहे सकती है मतलब तुम सच बोड रही थी, तीस सेगिंड पानी में और रहती तो डूब जाती जब लगा कि अकेली डूब रही हो, आशिक ने चूरन बना दिया है, तो फटा-फट तैर के नदी से भार आ गई हाथ कर दी मेडम, आपके सामने मनने से बच्चियों में, फिर भी कह रही हो कि मैं जूड बोल सकती हूँ देखो भाईया, ऐसा है कि सौ प्रतिशत मुकमल इस जहां में कुछ नहीं होता सब में कुछ ना कुछ मिलावट जरूर होती है, बस वही चेक कर रहे थे अरे माडम, हमारा काम होकर हम जाए, बिजनेस देखना है आँ, बौट चलता है तुवारा बिजनेस अरे माडम, चलता है आपको कुछ बिर्यानी और चाइब से कुछ चहिए तो मैं बताएए कि जी, आपका कंप्लेंट रजिस्टर कर दिया है, आप इदर साइन कर दीजेए जी, हो गया, आपके आश्चे का नाम क्या है आमेट उसका फोटो है, हाँ जी, लिए मैडम, थोड़ा जल्दी कीजे, मेरी फ्लाइड मीस हो जाएगी यह आमेट है, हाँ, क्यों? ने, ने, हाँ, बस यह फोटो हमें हमारे फोन नंबर भे भेजो और जोरत पड़ा तो तुमको कॉल करते है, ठीक है? ठीक, थानेवाद यह क्या है, भुषपाजी, बद्धे किसी का? नहीं, मेडम सर, बले ही जिन्दगी का तजुर्बा आपको हमसे ज़ादा हो, मगर उम्र का तजुर्बा उसका क्या करें गया? उम्र का तजुर्बा तो उम्र से ही आता है, नो? और हम उम्र में आपसे बड़े हैं, तो जाहिर है, हमारी उम्र का तजुर्बा ज़ादा है. और हमारे उम्रे का तज्जूर्बा कहता है, अभी जो आपके और करिश्मा जी के बीच में जो बहस हुई, वो दो अलग नजरियों की वज़े से नहीं हुई, कुछ और बात है, हमने महसूस किया, ऐसी कौन सी बात है जो आपको इतना परिशान कर रही है मैडम सर, बताइए ह अंग्रेजों ने हमारे देश पर 200 साल राज किया, 200 साल, हमारा सब कुछ शीन कर लेकर चले गए, दिवान जी जानते हैं तो अब क्या सब वापे शीन कर लाएं हमसे, पर जाते जाते हमारे सामराज्य को प्राप्त करने के लिए एक अचूख हतियार दे कर गए, जान रूल, फूट दालो और साशन करो, क्या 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 चाते दिवान जी, थोड़ा साफ साफ कही है, यह देखे, यही वो वीडियो है सर, अब यह तो हमारी वर्दी तुमारे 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 पिता जी की लॉंडरी मशीन में दुलेगी, नहीं तो हम तुमको इतना धो कि जब भी वर्दी देखोगे एकी बात बोलोगे, दरोगा जी देखे तो बहुत मकर तुम साना देखा, सर इसी वीडियो ने इस सामराजे की नीव में बगावत की चिंगारी सुलगाई है, सर यह वीडियो मैंने किसी से लिया और अपलोड कर दिया, और अपने के अपना रहे हैं, क्यों कर रहे हैं अपियसत, हमें नहीं है जरूरत इन सब चीज की पकड़िये फोन, सर जरुरत है, आपको किसी भी हालत में जीदना पड़ेगा, और सर यह जो बार बार आपको इंसानियत और शराफत के दोरे पड़ रहे हैं न, भूलेगा मत कि 15 दिन म यह जा चुगी है, क्या होगा जब आपके पापा को पता लगेगा, कि आपके जो कुछ भी कहा था, वो सब कुछ जूट है, बुलिये सर, बुलिये जो कहना होगा न, दिवान जी, मैं कहलूँगा, लेकिन भगवान के लिए अपने इस नन्ने दिमाग पर न, लोड लेना, बंद कीजी आप, और अगर तुबारे आसी उच्छी अर्कत करने के कोशिश कीन आपने, तो मुझसे पुरा कोई नहीं होगा, दिवान जी, I want you. सुरी सर, ये लीजे, बिएस्पी सर न हमें ड्रग्स वाले केस को रियोपन करने के लिए कहा है, कहा है कि उसे दूसरे अंगल से इंवेस्टिगेट करें, उनका मानना है कि हमारे थाने की ही किसी मेंबर की शाय में ड्रग्स चोरी किये गया है, मगर मैडम सर वो तो हमारे, वजय से हुआ है, हम जानते हैं, ये पूरा एक दिन, मैं आपके साथ बिता सकता हूँ, ठीक है, मगर बस सिर्फ आज का एक दिन, इसमें तो बरामा ड्रग्स रखा था, कहां गया, यहां से सब गयाब हो गया, लेकिन पुश्पा जी, ये बात आप भी तू नहीं जानती थ हम जानते हैं, हम बहुत अच्छे से जानते हैं कि हमारी टीम में से कोई ऐसा काम कर ही नहीं सकता, इन फैक, सोच भी नहीं सकता ऐसा कुछ करने के बारे में, लेकिन हम डियेसपी सर को क्या जवाब दें, इस इंसान को डूढने की जिम्मेदारी उन्होंने हमें दिये, पु हमें कॉणफिदेंस पर रखती, ताकि हमारे थाने से रिलेडेट कोई भी सवाल उठे, तो हमारे पास उसका जवाब हो, इसलिए हमने गुस्से में वो सब कहा, और सच बात यह है कि हमने करिश्मा सिंग को धोकेवाज या विश्वास घाती कहा ही ने, पुश्पजी करिश उनका वर्दी के लिए पागलपन, अच्छा लगता है हमें, रोज सीखने की कोशिश करते हैं, और चाहते हैं कि वो भी हमसे कुछ सीख ले, कम से कम उतना जो उन्हें एक बहतर और मुकमल इंसान बनाने में उनके काम है, अपलिज उन्हें संझाइए कि हम उनकी बहुत पर कुधो, हाँ, कुधो, और कुधो, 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 मडम, बस केजिये, क्या करवा रहे हैं आप, अच्छे खासे इंसान से कंगारू वाली हरकते क्यों करवा रहा हैं, तुमने डिच किया न, अपनी गर्ल्फरंड को, तुम दोनों साथ में कूदने वाले थे नदी में, व मुझे थाने में उठा के क्यों लेकिया है मैं, मैं निर्दोश हु मैं, इनोसेंट हु मैं, मैंने कुछ नहीं किया, किधर तीवान जी, अरे सर, यह वही लड़का जिससे मैं वीडियो लिया था, जो आपने वायरल की थी थी न, जी सर, अगर इसने मुझे सब के सामने और कुदो, और कुदो, बस, और देखो ऐसा है कि यह जो जचबातों का चूरन होता है न, यह बहुत, बहुत दिमाग खराब कर देता है आपका, इसलिए इसके कभी चक्कर में मत आ जाना, कहना हम आ गए थे, हमारे लाइफ में जो है, एक बहुती बढ़िया सेल्स मैं आय जो होते थे, एक दम दबंग, हमें मालूम है, उश्पा जी, कि आपको यह जानना है कि हम यह सारी बाते इंसे काय कहरे हैं, यही न, यही न, हम बता रहे, हम बता रहे, सबर रखी, हाँ, भाया, हम यह सब बाते आपको इसलिए बता रहे हैं, ताकि आप जो भी अफवाय जब भी मुझ खोलोगे, एक ही बात बोलोगे. गरोगा जी देखे दे बहुत मगर तुम सा ना देखा. हाँ, तो आप ही है ना वो आशिक जिसने पहले उस लड़की के साथ प्यार के पेच लड़ाए. फिर साथ जीने की कसमे खाई, फिर साथ जीनी पाए, तो साथ मढने की कसम खाली. और जब मढने का टाइम आया तो वो तो कूद गई, लेकिन जब आपने मौत देखी तो आप महा से पीछे हड़ गए. आप ही है न वो? और आप ही वो इंसान है न? जो उस दिन फ्लाइट के लिए लेट हो रहे थे और लोर एते वो इंसान है न? मतलब आप अपने प्यार को छोड़के, अपने घरबार को छोड़के, अपना सब कुछ छोड़कर यहां से रफूचक करोने की कोशिश में थे, हाँ? सच बताव और ना, उधेड के रख देंगे यहां यहां भी क्या भी? करिश्मा सिंग! हम बात करें! इतना इंटरस्ते से तो चलिये न, उतर देखिये न, छाथ! आरे अरे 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 चाईये! साथ, सथ, नै न, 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 प्लिस! तो बहतर यही होगा कि तुम सब कुछ सच सच बता दो, वरना- वही तो मैं जानना चाहता हूँ मैडम, मैंनी क्या किया है, क्यों लाया गया है मुझे यहाँ? तुम्हें सच्छम नहीं बता या पुलिस को बहकानी की कोशिश कर रहे हो? मैं ऐसा क्यों करूंगा, मैं सच्छमें नहीं जानता? तुम्हें अपनी गलफ्रेंड को डिच नहीं किया? वादा खिलाफी नहीं कि उसके साथ? गलफ्रेंड, मेरी कोई गलफ्रेंड नहीं है यह क्या हो रहा है यहां पे? अच्छा, तो शिखा, तुम्हारी गलफ्रेंड नहीं है नहीं? सच बोलो वरना बुलाएं करिश्मा सिंग को करिश्मा मैडम मैं सच कह रहा हूँ मैडम मैं नहीं जानता तुम जूट बोल रहे हैं शिखा तुमारी गर्फरिंड है जिसे तुमने दोका दिया है वरना कोई भी लड़की एक इनुसिंट इंसान पर खामखा का इल्जाम क्यों लगाएगी यकीन कीजे मैडम मेरी कोई गल्फरिंड नहीं है ठीक है अभी तुम सच नहीं बोलना चाहते मत बोले कानूनन हमारे पास अधिकार है कि हम रात भर तुमें इस थाने में रख सके जो हम करेंगे अब रात भर तुम इस लॉक अप में रहोगे सुबहुट कर फिर से तुमसे सवाल किया जाएगा अगर सच बता है तो ठीक अगरना सोचेंगे तुम्हारे साथ क्या करना है श्रिवास्तप जी आज रात की ड्यूटी सौरे मेडम मेरे वो रत्वांदी की दावाई चालू है रात में ठीक से दिखता नहीं है ना हमें तो फिर कुश्पा जी श्रीमान दीवान है ना आइएए दीवान जी आएए आइए दीवान जी आप फीक तो है ना हाँ मैडम की थोड़ा सा जुकाम है भस तो रिटार्मेंट ले लेजी ना दीवान जी हमारे पस फिलहल कोई आप्शन है इसलिए आज रात की ड्यूटी आप ही समालेंगे मुझे जिर्म पर नजर भी रखेंगे और थाना भी समालेंगे हाँ मैं कर लूँगा मैटम मैं कर लूँगा जाहिन जाहिन कुल्टीच्वीब इंको लॉक अप में टालिये जी सर आईए कुल्टीब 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 यह इस शंत शल्ट चुप चुप शल्टीब एक्तम शाथ करेट सर आप अरे भैचान लिया जितना धका चुपाया हूँ फिर भी पैचान लिया कैसे नहीं पैचान होगा सर कि तो ये हम मानिल जैसा शरीर उपर से पढ़ी होई आवास मेरा मतलब बहुत रेर कॉंबिनेशन है न सर इसलिए पैचान लिया अचा सुनो अब मेरी दो बाते गौर से सुनो पहली तुमने मुझे कभी भी कोई वीडियो फॉवर्ड नहीं किया और दूसरा हम दोनों कभी मिले ही नहीं समझे पर सर अगर दूसरी बात होगी तो पहली बात कैसे हो सकती है मतलब अगर हम मिले ही नहीं तो मैं आपको वीडियो सेंट क्यों करूंगा सर अरे वाह लड़के तो ब़ुत स्मार्ट है ब़ुत जल्दी उपर जाएगा चिकी सर मैं क्या कह रहा था कि इस बात से मुझे कोई लेना देना तो नहीं है सर आप ये क्यों कर रहे हैं अर मैं sırव इतना कह रहा हूं सर, जो मैं आपके लिए कर रहा हूह है रहा हूँ पहां कायदे से आपको मैरे लिए कुछ कर ना चैये ना सा की published सर अपको तो पता है सर करिश्म कर मैं मेरा फोनने कर लिया है एक बहुत इंपोर्टेंट फोन कॉल करनी है, sir. अगर आप अपने फोन से करने दे दे तो... नहीं, नहीं हो सकता, नहीं हो सकता, मेरा पूल में बैलेंस नहीं है. मुझे तो डर लग रहा है, sir, अगर कही कल पुछताच में में अपका होलिया पुता दिया तू? कैसी बात कर रहे हैं, मुझा कर रहा था. तरले, लेकिन सुनो, सिर्फ टीस सेकंड. आहा, sir, आप जरब, प्लीज. हलो, हाँ, Shikha, मैं मैं अमीत बोल रहा हूँ. पता है मैंडू, आगीयन मेरी. Shikha, मेरी बात सुनो, जाता टाइम नहीं है, सिर्फ इस सेकंड का टाइम गीया, मुझा मुझा मुझा. तू पुलीस्टेशन में हो? वहाँ. वेरी गुड. इस ही राय के तू? तू मेरी बात सुनो. मिकुना, तुसे कोई बात नहीं करनी है. अरे, लेकिन मेरी दोखे बात है तू दोखे बात! मेरी बात तो सुन लो. मैरी देरी शक्तवेन देखना चाहती हूँ. अरे, तू फॉन पे कॉनसी शकल दिकाई दे रही है? बात तो सुन सकते हो ना मेरी? अरी शीका मेने तुम्हे कोई दोका ने दिया प्लीज मेरा विश्वास करो तुम तुम जल्दी से महिला पोली स्टेशन में आके मुझ से मिलो मैंने पूरा प्लैंक बना लिया है और मैं के के तुम हलो रुख जा का का कहना है बैठो ना बैठो हम जानते हैं यह वर्दी तुम्हारे लिए क्या है तुम्हारी ड्यूटी तुम्हारा फर्स तुम्हारे लिए कितने माइने रखता है वर्दी के लिए तुम्हारे निष्ठा तुम्हारा समर्पन तुम्हारी श्रद्धा कौन नहीं जानता किसी भी राह चलते उठाईगिरे अमिरजादे को कोई अधिकार नहीं है तुम्हारी इस वर्दी का अपमान करने का इसलिए तुमने उसके साथ जो कुछ भी किया बिल्कुल सही किया यही होना चाहिए था उसके साथ देखो हम यहने कहरें कि तुम गलत हो यह पुश्पा जी थोड़ा खुड़कर कही है क्या कह रही है गुश्पा अकसर उनी लोगों को आता है जो दिल के बहुत सचे होते हैं जो जूट को जूट और सच को सच कहने का जिगरा रखते हैं जैसे कि तुम हो और इस बात के लिए हमेशा तुम पर गर्फ रहा है पर शायद यह बात तुम नहीं जानती बेटा जो घर का बड़ा होता है मुखिया होता है उसे घर के बजट की तरह गुस्से को भी बहुत नाप तोलकर खर्च करना पड़ता है घर का हो या गुस्से का हो बजट जरा भी हिल जाता है न तो पूरा परिवार दिक्कत में आ जाता है बेटा जैसे हमारी मैडम सर है वो बड़ी है थानी के मुखिया है उन्हें हर चीज सही गलत अच्छे बुरे के बारे में सोच कर ही करनी पड़ती है मगर ये भी तो सोचो ना उन्हेंने जो कुछ भी कहा गलत भी तुने ही कहा ना जिम्मेदार इंसान को गुस्सा भी बहुत जिम्मेदारी से खर्च करना पड़ता है वेटा जब्चादार इंसान को गुस्सा भी बहुत जिम्मेदारी से खर्च करना पड़ता है वेटा बस इतना ही कहना था ये इतना ही था सुना ना ये तुम्हारे लिए सूजी का हलवा बनाया तुम्हारी पसंद का सुबच छे बेजे से लगे पड़े पता है तो बना वैसे पांच मिनिट में ही, खा लेना, नहीं ऐसा करते हैं ना, साथ में बैठ कर खाते हैं, तुम हम और मैडम सर, साइद हलवे की मिठास से थाने का भारी महौल थोड़ा हो जाए, आज हमें थाना में थोड़ी देर हो जाएगी, क्या हमें थोड़ा काम है बार, तो इस सूजी के हलवे का अनंद आप और मैडम सर, उड़ाइए चलते हैं कहीं जा रहे हैं, ड्यूटी करने है माडम सर, फाइल लेने आये थे, फाइल भूल गये थे, वापिस ड्यूटी पे जा रहे हैं, जै, जै हमें कुछ भी करके माडम सर और करिश्मा जी को साथ लाना ही होगा, यह तो अमर सर बहुत आसानी से हमारा थाना हादिया लेंगे सर, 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 प्लीज, एक मिलिट, सर हम कहे रहे हैं, लोहा गरम है, हतोड़ा मार दीजिए एक तम चुप दिवान जी कुछ नहीं बोलें गया, इन्वेस्टिकेशन करने आये हैं यार, वही कीजिए न, हमें भी अपने साथ डिस्ट्रैक्ट मत कीजिए चलिए, ठीक है सर, अब हाँ, ये, ये, मैडम जी, एक नंबर का लुच्चा है, यामित, बाजू के विंग मे रहता है, हमारे सामने ही बड़ा हुआ है, बश्पन से ये आवारा, निकम्मा और काम चोर है, किसी काम का नहीं है, जैसा नालायक बेटा, ऐसा ही नालायक इसके माबाप, मैडम जी, भसालिया असने हमारी बेटी को, भसाया तो उस लड़की ने है, हमारे सीधे साधे बेटे को, ऐसा प्यार का, फिले मी जाल बिचाया, कि घुमादी बेचारे की, बुद्धी, आप ही बोल दीजे ना, दिवान जी, सुरी सर, बोले बोले, जैसी बेटी वो ऐसे पैरेंट्स, एक नम्मर के, चंट, हाँ, और उससे ज़्यादा चंट, उसकी माबाप है, अजी, पूरी नसाल ही फ्रॉड है इनकी, फ्रॉड तो इसकी रगों में बसा हुआ था, जब छोटे थे तो गरगर खेलते थे, और यहामेद, खुद हस्बन बनता था, और हमारी फूल सी बच्ची को जबरदस्ती वाइफ का रोल देता था, बिचारा हमारा पीटा भी बन जाता था पती, खेल-खेल में, हमें लगा बच्ची है, खेल रहे हैं, बर उस बदमाश लड़की के मन में, कुछ और ही चल रहा था जी, ना हमको एक बात समझ में ने आ रह काहा थी, जब वो दोनों एक दूसरे को प्यार करते थे, एक दोनों एक दूसरे के होना चाहते थे, तो आप लोगों ने क्यों इतना अर्चन पैदा किया, ना मतलब करा देते ना दोनों का शादी, पागल कुत्ते ने काटा था मुझे जो अपनी फूल सी बच्ची को नर् पारे पानी फिलाईए ने घूमती थी, जो लड़की अपने घर में टिक्के ने बैठ सकती, वो, वो, ससुनाल में क्या ठीकेगी, बात ही नहीं थी, घर ग्रहस्ती वाली मेडम जी बहुत समझाया, हमने उसे, बहुत मनाया, बुरा, भला, उंच, नीच, सब समझाया, लेकिन हमारी शिखा के कुछ समझ में नी आया, और आखिरकार दोनों ने शादी कर ली क्या बात कर रही हैं, अपामित्त और शिखा शादी शुदाया, जी और तीन महीने पहले, गोमती पुरिट से गिर कर, मेरी बेटी की मौत हो गई, वो दिन था, और आज का दिन है, हमने अपने बेटे अमित के शकल तक नहीं देके, और वो बे, वो बे गर वापस लटके, नहीं आया, ठीक है, थैंक यू सो मच, जैसे कुछ पता चलता है, धन्यवाद, मादम सर, करिष्मा माडम और अमर सर दोनों ये केस इंवेस्टिगेट कर रहे हैं, अगर करिष्मा माडम उनके टीम में चली गई तो, नहीं, मेरा मतलब है कि आपके और करिष्मा माडम के डिफ्रेंसिस के कारण, अगर करिष्मा माडम अमर सर की टीम में चली गई, तो हम थाना हार जाएंगे, कोई बात नहीं, संतोश शर्मा, हारेंगे भी तो किस से, करिष्मा सिंग से, और उनके साथ हुई हार भी हमारी ही जीत है, ना? तजूर्बा कहता है हमारा, कि अपनों के साथ लड़ाई में कभी भी नतीजा माइने नहीं रखता, सिर्फ सली का माइने रखता है, महबबत हो या जंग, दोनों को ही निभाने का सली का, हम दोनों को बहुत अच्छे से आता है, पर केस पर कॉंसंडेट कीजिए और हमें भी करने दीजिए, हम तो, करिश्मा सिंग, जैहिन सर, जैहिन, आप यहाँ, देखिए यह आप लोगों के बीच की बात है, मुझे बीच में नहीं बोलना चाहिए, पर क्या करो रहा नहीं जा रहा, आप जैसे होनहार पुलिस ओफ उसके लिए हमें बहुत बुरा लगा आपके लिए, काफी ट्यूबलाइट टाइप का फिलिंग नहीं है, असर आपका मतलब वो हुआ कल था और अफसोस आपको आज हो रहा है, नहीं, अक्शली मैं कल भी आपसे बात करना चाहता था, बट मुझे लगा कि आप जिस इमोश इस केस से रिलेटेड मेरे पास बहुत ही इंपोर्टेंट इंफोर्मेशन है, जो अगर आप चाहती हैं तो मैं आपको दे सकता हूँ, आपकी हल्प करेंगी धन्यवाद सर, नहीं, बिल्कुल भी नहीं, बहुत अच्छा लगा आपको हमारी टीम के लिए इतना अपके अंदर प्रेम भाव है, वो सुनके हमको बहुत अच्छा लगा लेकिन सर, क्या है ना कि हमारे लिए दोस्ती हो या दुश्मनी, वो काफी परस्नल होती है, हम किस किसी से शेर नहीं करते हैं, तो अच्छा होगा कि अगर अगर आप हमारा जो ये मीजी लफडा है इसमें ना पड़े सर, तो हमको नहीं चाहिए, हमको लगता है कि हम खुद इतना सक्षम है कि हम खुद अपने बल पर इस केस को सुल्टा सकते हैं, Excuse me. या, Big Boss, मैं भी आपकी आपे के बारे में सोच रहा था, Sir, हम चलते हैं. Jay. Jay. रहने दे, रहने दे, ये बता कैसा है? I'm good, आप बताइए. अच्छा सुन, हम लोग अभी सब घर में ही थे, मतलब मैं पाप और छोटी, तो हम लोग इसी बाते कर रहे थे, तो मलिहाबाद का टॉपिक निकल पड़ा. तो मैंने का, इसमें कौनसी बड़ी बात है, वैसे भी हम लखनों तक तो चाही रहे हैं, तो मलिहाबाद भी खूमाएंगे. तो तू एक काम करना कि जब हम लोग वहाँ आए ना, तो थाने में अपनी किसी सब्सिचूट को काम पर रख देना, ताकि तू हमें मलिहाबाद ले जाकर वहाँगे मशूर आम टेस्ट करा सके. ठीक है ना? तू सुन भी रहा है, is that okay for you? और ये कैसी background noise आरी कितना शोर है, तू है कहाँ पे अचोटू. हाँ, मैं बाहर हूं दीदी, बहुत important काम से आया था. जरूरी काम से? कैसा थाना इंचार्ज है तू? तेरे थाने में और कोई लोग नहीं है क्या? सारा काम तू अकेली करेगा? अरे दीदी, ऐसा कुछ नहीं है. चोटू, तुझे कितनी बार समझाना पड़ेगा, अब तो बड़े हो जा, मैं कब तक तुझे समझाती रहूंगी, तो समझता क्यों नहीं है? दीदी, बाहर आया हूं मतलब headquarter आया हो, DSP सर से important meeting है मेरी, अब भाहां भी किसी constable को चल, ओके, बाई. ओके, बाई. बाई. और दिवान जी आप, लोहा गरह में हो थोड़ा मार दीजिए, जहां बुद्धी की जुरूरत हो, वहीं बुद्धी इस्तिमाल किया कीजी आप, और ना आप किसी फालतू की जगा बुद्धी लगाएंगे, ना ही किसी फालतू के प मैं, मैं मैं थोड़ा टाइम बिल सकता है बात करने के लिए. ठीक है, दस मिनिट दिये हैं, बात कर लीजिए. आपस महीं सोलाच जाये तो पहतर होगा, वरना हम तो हैंगे. शिका, ये क्या किया तुम ने? इतना तो बरोसा करती मुझ पे, कि मैं तुम्हें दोका दे के नहीं जाओंगा, तुम्हारे साथ पिश्वासकात नहीं करूँगा और प्लैन के हिसाब से आओंगा जरूर. मैं बहुत डर कही थी, तुम टाइम पर नहीं पहुँचे, और तुम्हें कॉन्टैक करे का कोई साधन ही नहीं था? तीन महीने, अमित, हम लोग तीन महीने से नहीं मिले थे, और हफ़ते में एक बात करना तह हुआ था, वो भी अलग-अलग नमर से. मैने तुम्हेरा बहुत इंतसार किया, आमित, लेकिन कम नहीं आएं, तो, मुझे लगा। अर तुम्हें लगा, और तुम्हें लगा, मैं सारे पैसे लेकर भाग जाऊंगा, तूम्हें दोखा देदूगा। हाँ शीखा, तु मेरे बारे में ऐसा सोच भी कैसे सकती हो इतना तु हिश्वास दिखाया होता अपने प्यार कर तु मेरे एरपोर्ट पे क्यों नहीं पहुचिया, Amit? मैं निकल गया था, एरपोर्ट के लिए कहा, शीखा, तुमने मुझ पे भरोसा किया होता तुमने इतनी जल्दबाजी ना कियो होती तो आज हम किसी देश में बैठ के अपनी लाइफ एंजॉय कर रहे होते पर तुम्हारे बेमतलब के शेक की वज़ा से सब खतम हो गया, शीखा I'm sorry, Amit मैं तुम्हारे प्यार के लायकी नहीं हू, Amit ऐसा मत कहो, शीखा जो हुआ, सो हुआ बस इतना याद रखना कि तुम्हारा, Amit, तुम्हारे लिए जान दे सकता है तुम्हें दोखा कभी नहीं दे सकता I love you, शीखा I love you, Amit जी, बोलिये सिर्फ बोलिये, आगे बीचे कुछ नहीं जी, बोलिये मैडम आगे? आगे क्या बोला ना, जी, बोलिये मैडम आगे पहुचाईए हमारी बात मैडम सर को ये बोल रहे हैं, हम पहले पुरा बात तो सुनिया कीजिये उनको बहुत बड़ा Khy różne, पूरे शारूङ दिपी का हुए पड़े हैं, वो अपको बता रहे हैं समझज़े हमारी बात को, फीबात जाक्यागे बताए yht 사람들이 भात आप खुद भात हमारी काम पुछ दीजीटे उनको बोल और बात के कि वो जो प्रेमी जोड़े हैं, उनको वहां से नहीं जाने दीजिए, फिकि वो बहुत ज़्यादा खतरनाक है, बहुत बड़ा खेल खेल रहे हैं, और हम सबूत के साथ आप पो सब बताएंगे आपके, ठीक है, अरे लेकिन, रिक्वेस्ट नहीं कर रहे हैं, पुष्पाजी कम से कम उसका तो इंतिजार कीजिए ना, मका पुष्पाजी आप भी ना, ट्रैवल एजन्सी जा रहे हैं हम, वल्ल्ड रोगी टिक्टे करवाने, इसलिए तु कहते हमारे लल्ला के तो भागी फूड गये, केस के बारे में आगे और पता लगाने, हम ट्रैवल एजन्सी ज अरे, बैठिये, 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 बोल ने सकती थी, हमारी जगह हम बैठे यहाँ पर, जिब आपको बैठिये, अच्छा, ठीके सुनो, देखो, अब शुरू होता है हमारा मिशन पठाओ, तुम जाओगी करिश्मा मैडम के पास, उनको पठाने के लिए कि वो मैडम सर करिश्मा मैडम से मिले, और हम जाएंगे मैडम सर के पास, उनको पठाने के लिए कि वो करिश्मा मैडम से मिले, पर एक बात समझ में नहीं है, इतनी से बात तो आप मुझे बदनाम के दुखान पे भी बोल सकती थी, इसके पास क्यों लेकर रहे हैं बदनाम से भी गंदी जानते है संतु मगर क्या करें? चाय काना है, अँखो, अँखकल महोल बहुत खराब हो चुका है ना किसी पर बरोसा नहीं कर सकते, कोई भी ठाने का जासूस हो सकता है, घर का भेदी हो सकता है, अब क्या बता है संतु, ठाना हमारा राजनिती का मैड़ान बन चुका है, किसी को कानो कान खबर तक नहीं होगी, सबज रही हो, चलो, अब हम निकलते हैं, करिश्मा मैडम का मेसेज देना ना मैडम सर को बन जाओ जासूस बस एक बार वो वीडियो बनाने वाला मिल जाए, उसकी ऐसी धुलाई करेंगे, ऐसी धुलाई करेंगे जब भी मुझ खोलेगा एक ही बात बोलेगा, कॉंस्टेबल तु देखे बहुत मगर तुमसा न देखा मैडम चाहेगा पैसा तो, क्या डिसाइट किया आप लोग ने, सच कहना है या पुलिस को और गुमराह करना है मैडम, मैं सच बताती हूँ, सारे गल्ती मेरी है मैडम सब कुछ मेरे चल्वाजी और मेरी नादानी में हुआ है मैडम अम इतसे मेरे बात दियो पारी थे मैडम और मुझे लगा कि उसने मुझे थोका दिया है और मेरे सब नदी में दही कोदा था लेकिन अब जब इरियम इससे बात हुए है, तो उसने मुझे बताया है की उसे लगा कि हम लोग कलट कर रहे हैं, हमारे जान दे के मैडम. और आपको पता है, कि वो मुझे बचाने के लिए मदथ मागने के लिए भागा था. वो मुझे छोड के नहीं भागा था मैडम लेकिन जब तक वो आया तब तक में अन्देदी में बहकर बहुत आगे निकल चुकी थी मैडम मुझे लगा कि उसने मुझे धोका दिया और मैंने उसका बहुत इत्ते जार भी किया लेकिन वो नहीं आया मैडम और इसे गुस्से भी मिठाने में आगे यहां पर मैंने उसके खिलाफ शिकायट डर्च करवाई मैडम तारे गलती मेरी है मैडम और मैं भी बहुत डर गया था मैडम इसलिए कुछ भोल नहीं पाया पर अच्छी बात यह है कि अब हमारे बीच की मिसंडेस्टेंडिंग क्लियर होगी है मैडम इसलिए प्लीज अगर हो सके तो इस केस को खारिच करके आप हमें जाने दीजे मैडम प्लीज जिक है कोई बात नहीं कुछ पेपर वर्क की फर्मालिटी है वो कर लिए फिर आप जा सकते हैं हम इंतजाम कर के आते हैं श्रिवास्तप जी नजर रखिये न दोनों पे जी मैडम मैडम सर मैडम सर मैडम सर करिश्मा जी का फोन आया था एक मिनिट अपका छिश्मा आपने चश्मा क्यों पहना है था हाँ तभी हम सोच रहे थे बाहर तो अच्छा दिख रहा था अंदर जाने के फोन आया था इन दोनों को बिल्कुल यहां से जाने मत देना यह दोनों लेला मजनूर जो है न वो बहुत बड़ी खिटडी पकार है वो जहां आ रहे है पूरे सबूत के साथ फिर आपको सब कु समझाएगा हाँ लिके हाँ बोली मिस्टर अमर विद्रोई बस यह जानने के लिए फोन किया था कि वो दोनों शिख और अमित अभी भी थाने में है या नहीं हाँ वरी नाइस मिस मलिक नहीं हमें डर रहता है अपके जजबात का कहीं जबात बदल गए होंगे और आपने उने छोड़ना दिया हूँ Anyways, अच्छे अभी तक वो दोनों थाने में ही और वो थाने में ही रहने चाहिए। उने कहीं जाने मत दीज़िगा वो दोनों जैसे हैं वैसे दिखते नहीं इन बहुती बड़े गुरु घंटालें दोनों के दोनों और हम यह थाबित करने थाने आ रहे हैं पूरे सबूत के साथ रास्ते में यह बस पहुँच रहे हैं जाहिन जाहिन अरे, कमाल है करिशमसिंग यह सारी बाते हमें दिलेटली फोन करके भी तो कह सकती थी ना हमने कहा उनसे, मगर वो कहा सुनती है ना हमारी कोई बात जी तो ऐसा है कि आपकी सारी बाते सुनने के बाद हमें अब भी एक बात का कन्फ्यूजन है कि बच्पन के साथ ही और यह भी नहीं जानते कि यह इतनी अच्छी स्विमर है इतना तो सोचना चाहिए था ना कि अगर यह अकेली कूट जाती इन्हें पता चलता कि अकेली कूदी है तो तुरंट तेर कर बाहर आ सकती थी दरसल हाँ मैं भूल गया कि यह तैरना जानती है उस वक तो बस दिमाग में यह आ रहा था कि सब ठीक हो जाए और शिका को कुछ नहीं हो उसको तो वैसे भी कुछ नहीं होता पैसे भी मैड़म सब कुछ सामने ही है ना सब कुछ क्लियर हो चुका है मैं भी अपनी कम्टीन आप इस ले रहे हूँ आपको जो भी पेपर फॉमलेटी करने आपका लेजी और हमें जाने दीजिए वैसे भी सच आपके सामने है ना मैड़म गलत है और सच हम आपको बताते है हम आपको बताते है मैडम सर यह है वो फाइल जिसमें इन मासूम परिंदों के कर्टूतों के सारे सबूत है सबूत मेरे बास भी है मिस मलिक स्रॉंग एविदेंस माफ कीजेगा सर पर जो अकाउन प्रमान हमारे पास है हमें नहीं लगता उसका कुछ प्रतिशत भी आपके पास होंगा शिखा के पिताजी को अभी भी ये लगता है कि उनकी ये मासूम बच्ची प्यार में दोखा का इदुख्यारी बच्ची पानी में दुरगटना वश मर गई थी ये प्रमान है सर आपके पास लेकिन घरवालों की इतनी अब्जेक्शन होने के बावजूद भी ये दोनों लगभग एक साल पहले कोट मैरिज कर चुके हैं ये दोनों कोई गल्फरेंड बॉइफरेंड नहीं है पती और पतनी है क्यों भाई साह और पिछले तीन महीने से चुक चुक के हनीमून मनाये जा रहा है क्यों मेडम अब तक तो गुड निउस भी आ गई होगी ना कोई बाद नी हम आपको गुड निउस लेते हैं तो सच यह है कि ये मेडम दो दिन पहले नहीं कुदी थी तीन महीने पहले गुड थे तीन महीने से पानी के अंदर थी तीन महीने के बाद भी किसी को आता-पता कुछ नहीं है इनके पेरेंस को आसपास पडोसियों को कुछ कटी नहीं है कि ये जिन्दा है खेल इंशॉरेस धोखा दड़ी का है जूठा मरने का नाटक रच कर इंशॉरेस कमपनी की आँखों में धूल जोक कर लाखों रुपे हैंटने का है खेल इंशॉरेस धोखा दड़ी का जूठा मरने का नाटक रच कर इंशॉरेस कमपनी की आँखों में धूल जोक कर लाखों रुपे हैंटने का है ये साबित करने का कि इनकी मौत नदी में नाते वक्त दुरगटना वश हो गई और विवाहित तो ये एक साल पहले से ही थी इन भाई साब के साथ जो कानूनन इनके पती भी नहीं है इस जालसाजी में इनके पाटनर है ना भई? और इनकी पॉलिसी के एकलौते नॉमी नहीं है तो अब ये सब समझने में कौन सी रॉकेट साइंस लगेगी कि इन दोनों पती पत्नियों ने वही घिसा पिटा पुराना इंशोरेंस फ्रॉट का प्लाइन बनाया अब भाई साब कोई नया प्लाइनिंग लेकर आते ना आशकल तो ऐसे प्लॉट की मूवीज भी फ्लॉप हो रही है तो उन भाई साब का घिसा पिटा प्लाइन ये था कि ये शिखा की मौत का जूटा नाटक रचेंगे और क्लेम में जो भी पैसा मिलेगा उनको हाथों में लेकर ये देश शोड कर रफ उचकर हो जाएंगे और अपनी आगे की जिन्दगी फ्रॉट के पैसे से एश करेंगे क्यों भाई साब यही था ना तो बात कल अब लूव आप ये है कि केस हुआ सॉल्फ जुर्म और मुझरिम दोनों आपकी आखों के सामने है तो ये केस जाना चाहिए है महिला पुलिस थाने के खाते में एक मिनट करिश मसें माना कि आपने भी एकेस सॉल्फ किया है लेकिन टेक्निकली इन दोनों को यहां पर रोक कर रखने का कॉल हमें अमर विद्रोही ने किया था नहीं हमने आपको पहले मेसेज पहुचाया था आप पुषपा जी से पूछ सकते हैं पुषपा जी मेसेज किया था कॉल डिरेक्टली इनों ने किया था मैडम सर की बात तो सही है तो फिर ये केस किस के खाते में जाएगा क्या फरक परता है दोनों ने ही कमाल का काम किया है इस केस को बहुत अच्छे से सॉल्व किया है तो टेक्टली ये केस थाने एक खाते में जाता है इतना में नियुक्त वादा करनेतो, इतना में अनाट प्लीज। प्लीज्ज, प्लीज, प्लीज माडम इंद देलो बात मांनी ज़ीजी. प्लीज, अजिन एंद वी घरो बात करों और ने पर ऐकंड़ Krang माडम सरसिंपली जी। मैदम, मिलीजी, I also promise. का मिलीजी और का है मिलीजी और का है माने अम तुमारी बात? इतना महनद किया, पुरा केस सॉल्ट किया, और हमे थोड़ा भी क्रेड़ित नहीं दिया, मैडम सर ने? सीनेर नाओ, सीनेरोने काम पिट्थोस जमारी है. मैडम सर, मैडम सर! हमारे लिए, हमारी खातिर, अपनी पुष्पी की खातिर, एक बार मिल लेजिए ना, बस एक बार मिलने में क्या ही जाता है? पुष्पाजी, फ्लीज देखे मैडम, आप एक बर जाईए, तो सही मिलने के लिए अच्छा ना लगे, तो वापे साचाना, कौनसा मैडम सर आपको बांध कर रखेंगी? प्लीज मैडम, आपको मेरी कसम. हमारी मेरी कसम. प्लीज! उमको तुम्हारी तंदूर पे सेख देंगे, समझे तुम्हारा तंदूरी इकबाल बना देंगे हम. निकलो यहांसे! यह तुका पका मैं भिला! चोर्टाभी, हम सचे दो दिनस वारी बिर्यानी जाँ आप रहा है? माडम, थे कह चोर को. नहीं, बभभभभभभभभ, रहुचोर था! अभभभभभभ, रहुचोर था! अभी मैं सुदर काहा हूओ, यह तु मैं भी बिर्यानी! इसका दंदा कर रहाता है बें कराता में यह थिटर के बाहर ब्लैक ब्लैक देखो जो भी प्रॉफित आएगा हम अदा अदबाट नहींगे हाग किना प्रॉफित हुआ है अभी तुद्ध लाउस हुआ है यह निकलो एंगा से हाग मिछाननी है आप हाँ ही भोलें है कै क retreat कर दिये सब costum कि उच्पाजी अप उम्ठे तो आप उम्र में में बड़ी है थोड़ी सी वड़ीrain हम अपकी कोई बी वा थाख तालने ही सकते आपको एसा लगता है कि हमारी और करिश्मा सिंग के मिल लेने से बात कर लेने से आपसी मन मुटा खत्म हो जाएगा लेकिन हम जुतना करिश्मा सिंग को जानते हैं उनके जहन से किसी भी बात को इतनी आसानी से निकालना मुम्किन नहीं है माडम सर, आप ही तो कहती है ना, बाच्ची सही सारी मसले हलो जाते हैं, कहती है ना आप ही, तो फिर मिल लेजी इने, एक बर मिल लेने में क्या जाता है? अच्छा ठीक है, मिल लेते हैं, ओके? माडम सर को सही पता दिया था ना आपनी? तो अब तक आई क्यों नहीं? अरे बस आती होंगे, तुम टरो मत काफी वक्त पहले हमने अपसे एक बार कहा था कि हम भी एक जमाने में आप ही की तरह हुआ करते थे हर छोटी बात पर गुस्सा, मारा मारी, वाइलेंस हमारे लिए एक स्लोगन भी फेमस था कि अच्छे अच्छो को आ जाए पसीना जब अपने पर आ जाए हसीना जी आद है? वाइलेंस की जगा जजबात ने कैसे ले ली? आज हम आपको बताते हैं कैसे रतनपूर थाने में हमारी पोस्टिंग थी वहाँ एक रात अचानक हमें एक फोन कॉल आया कि पासी के जुगी जोपड़ी के कुछ बदमाशों ने एक मेडिकल स्टोर पर कबजा कर लिया है बंदूग की नोप पर उन्होंने वहाँ के मैनेजर को, स्टाफ को, उस मालिक को, सब को होस्टेज बना लिया है हमें बहुत गुस्सा आया हमारे पास जो भी अवेलेबिल फोर्स थी उसे लेकर हम गुस्से में बहाँ पहुँचे मेडिकल स्टोर के अंदर गुसे और गसीटते हैं वह इन सारे लड़कों को बाहर लेकर आया चार्चीट फाइल किया और उन्हें जेल भी भिजवा दिया जब हम उन लड़कों को गसीटते हुए बाहर ला रहे थे न उनमें से एक लड़का बार-बार हमसे कुछ कहने की कोशिश कर रहा था लेकिन अफकॉर्स उस वक्त हम इतने ज़्यादा गुस्से में थे कि हमने उसकी एक भी बात नहीं सुनी कुछ दिनों बाद हमारे पास ये ख़बर आई कि उनमें से एक लड़का उसकी माँ बिमार थी किसी ने उसके मदद नहीं कि इस बात से गुस्ता होकर उसकी दोस्तों ने ये ताई किया कि हम कहीं से एक हाथ्यार उठाएंगे और उस और उस दवाई को मेडिकल स्टोर से लड़के तो जेल चले गई लेकिन दवा ना मिलने की वज़े से उस लड़के की मा की मौत हो गई अब हम सोचते हैं तो हमें लगता है कि अफकॉर्स हम हमारी ड्यूटी कर रहे थे हम आज भी यही सोचते हैं कि काश काश उस वक्त थोड़ी सी देर के लिए हमने अपने गुस्से पर काबू कर लिया होता तो आज उस लड़के की माज जिन्दा होती करिश्मा सिंग हम आपकी बहुत परवा करते हैं इसलिए हम आपको इतना समझाते हैं कहीं आपको उस दर्द से ना गुजरना पड़े जिससे हम गुजर रहे हम समझ रहे हैं माडम सेर आपका आपका डर भी और हमारे लिए आपकी चिंता भी परबाद जरूर हमारे रवये से शुरू हुआ था लेकिन चोट आपके रवये ने हमको पाचाहिए अच्छा और उसके पहले सड़क पर मार्क पीट किस ने की थी हमने भरे थाने में सब के सामने हमारी इजद की मैया की सासु मैया हमने आपकी की थी मैडम से या आपने हमारी की थी हम यह अपमान कभी नही द्रक्स का बात लीक किया है हम ही है जो यहां की बाते वहां करते है और हम ही है जो छल कर रहे हैं आपके साथ और उस थाने के साथ हमने कब कहा आपने सब के सामने थाने में हमारी आखों में आखे देख कर का था मैडम सर करिशमा सिंग आप भूल रही है कि आप अपने सीनर यही अपने सीरे रोने का आप हमेशा हम पे रॉप जमाती है और उर्दू के भारी भारी लव्ज बोलके आप हमें दबा देती है लेकिन मैडम सर आप भी सुनीजी इस बार जो आपने कहा है वो हमारे यहां पर लगा है सिधा दिल पर और इसकी भरपाई जल्दी नहीं होगी आपको जो सोचना है सोची आपको जो करना है कीजी हम जा ले खाले हमें भी नहीं आना था यहां पे वैसे भी में हस्तन तूने का इसले हम यहां आगा तो हम बे कॉन सा शौक था हमें भी पुष्पा जी ने अरे क्या मूँ बना रहे हैं दिवान जी क्या हुआ तो सो अब यह मशीन देखा तो उनकी याद आगए याद आगे मतलब दिवान जी अब कहा रहे है सौरी दिवान जी अरे ने ने सर शानपूर से शिफ्ट हो गए फरिदाबाद चले गए फुपा तो है अभी दिवान जी आप मेरा बीपी चेक कर रहे थे ना चेक तो कर रहा हूं सर पर यहां जो देख रहा हूना बिलकुल सही नहीं है खतम डेड क्या बात कर रहे हैं चेले की पहले लगी पड़ी और आपको कॉमेडी की सूझ रही है दिवान जी अरे यह नहीं की कोई धंका आइडिया पताई है हमें ताकि कुछ ऐसा कोई कोई पॉसिबिलिटी हो जाए कि यह थाना हमारे हाथ लग जाए और हमारी दीदी को यह ना पता चल पाए कि अमने तो आपके तरीके से नहीं जीतना है आपके पर तरीके आपंडे पास रखीए अरे जो काबिल होगा इसे मिल जाएगा थाना और हम एसा पोई काम नी करेंगे जिसके लिए हमारा ज़ए अअरह और। वाँ सर वाँ अब तो आपकी जवान भी हसीना मैडम जैसी हो गई गवारा जमीर सौरी सर ये सोच के साथ ये थाना तो क्या आपको इस थाने को पाने का सपना भी नहीं नसीब होगा दिवान जी शायद भूल रहे हैं लडाई थाना हासिल करने की नहीं इन औरतों को एसास दिलाने की है कि हम मर्द भी कुछ हैं हम भी बहुत कुछ डिजर्व करते हैं दिवान जी ये लडाई है अपनी आइडेंटिटी प्रूव करने की और हम ये करके रहेंगे आप जाहिए ह और शायद आपके पापा भी उनके आने से पहले अगर ये थाना आपका नहीं हुआ तो सोच लीजेगा क्या होगा हुआ है हस्दिना मैडम कहा है है आप हमारी कप्टेंट लेखे ना यो कि हम बेड़े दिक्कत में हैं अरे सुमंधिदी आप यहां क्या कर रही है रपट लिखाने आये थे अरे तो मुझे बोल दिया होता था थाने में आने की क्या ज़रू है थी हम क्या पता है हम रहा आप जानते हैं ने अरे दिवान जी है सुमंध दीदी है आजकल बंटी और घर को यही संभाल रही हैं बहुत अच्छे से काम करती है थोड़ी दिन पहले यह ने रखा था अब अब दीदी मुझे बताईए क्या प्रॉबलम में यह सॉल्ब कर दूँगा नहीं आप से घर के पर्दे नहीं दुलते हैं आप हमारी प्रॉबलम का क्या पर्दा फार्श करेंगे रहने दीजे यह मामला किसी महिला ओफिसर को ही संभालने दीजे सर आपकी कुंडली में हो औरतों से इज़त लिखी नहीं ये भी बैठी बैठी बाताए क्या समस्या है जै मैंनस जै जै बिल्लीज प्लीज करें बताए अब घर में चोरी होई आपने मुझे क्यों नहीं आपкі नहीं हमारे घर में चोरी होई है दो मेने पहले मेरी बेटी का रिष्टा ते हुआ था अभी कुछ दिनों बाद उसकी सगाई होने वाली है उसी सगाई के लिए हमने एक अंगुटी खरी दी थी उसी अंगुटी के चोरी हो गई है लडकोंवालों ने डिमांड की थी कि उनको किम्ती वाली महींडी वाली अंगुटी ही चाहिए आप अगर वो अंगूठी नहीं मिली तो मेरी बेटी का रिष्टा ठोट जाएगा तया कीजिए मेरी बेटी का रिष्टा ठोटने से बचाएगा ने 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 आप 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 शांत हो जाएए आप बिल्कुल चिंता मत कीजिए जिसने भी आपकी बेटी की अंगूठी चुराई है ना, उसके खलक में हाथ डालकर वो अंगूठी हम बापस लेकर आएंगे और आपको देंगे लेकिन हमें एक बात का बहुत जादा आश्चर्य हो रहा है वो ये कि सगाही में जो इतना महंगा अंगूठी डिमांड कर रहे हैं शादी भी तो आपकी खाली खीच लेंगे वो लोग नहीं मतलब ऐसे लालची लोग इतने लोगी लोग इनकी सुताई होनी चाहिए मार्केट में सब के सामने ऐसे कोई दहेज कैसे मांग सकता है आप समझ रहे हैं वाड नी तो क्या पता है आपको हमने हमारे लल्ला की शादी में एक रुपया तक दहेज नहीं मांगा हाँ ठीक है हाथ हुम ये कह रहे थे कि उनको मार मार के नहीं साथ मतलब आपकी बेटी का पुरा जीवन का सवाल है तो इसले हम थोड़ा मतलब बीच में ऐसे धकल नहीं कर रहे थे सरफ पूछ रहे थे हमसे आपको किसी पर शक है कोई आपका दुश्मन या फिर कोई घर का सद्दस्य से जो ऐसा काम कर सकता हो नहीं यही तो समस्या है सबसे ज़ादा पीड़ा वो इंसान दे देता है जिससे आप मलं का उमीद करते हैं आपके भरोसे काना पुंगी बजा देता है वो इंसान और वो इतना असहनिये दर्ध होता है ना कि कोई भी मलं उसका इलाज नहीं गर पाती है बिल्कुल सही कह रही है मैडम, हम इनसे बिल्कुल 100% अग्री करते हैं, वो क्या है ना कि रिष्टो की इमारत बनावटी इंट पर नहीं, भरोसी की नीव पर बननी चाहिए, अगर भरोसा नहीं रहा, तो एक नएक दिन वो इमारत और वो रिष्टा तूटी जाएगा, ना? तफिश कीजिए और देखे क्या पता चलता है दिधी, आप मुझे बताईए ना, कब हुआ यह सब देखा, सर देखा आपने, आपके रहते हुए भी यह केस का चाज संतो शर्मा को दे दिया, हाँ तो आप एक तो करतूत का नतीजा है यह दिवान जी, नहीं आपने बैचारी करिश्मा सिंग की वीडियो को अपलोड किय नहीं आपने वीडियो अपलोड की होती, नहीं है हसीना और करिश्मा सिंग के बीच में दरार पढ़ती और नहीं स्थाने में एसे नेगडिविटी फैल्ती दिवान जी, अरे दिवान जी हमें थाना जीतना है, ऐसे सियासती खेल से स्थाने की मासूमियत नहीं चिननी ही है आपको हम ऐसे लगते हैं क्योंकि आप नहीं है, सर आप ऐसे नहीं है, पर प्लीस धीरे से भूलिये ना सर, अगर किसी ने सुन लिया ना तो आज ही मेरा ट्रांसफर या लाइन हाजरी हो जाएगी सर, किसी लाइक हैं आप, अगर हमारे गुरू नहीं होते ना, तो हम सर, नीचे है वो फाइल, सर, देखे, सर, हमें नहीं पता था कि बात इतने आगे तक बढ़ जाएगी, और सर, हम मानते हैं कि हमारा प्लैन मजबूत नहीं था, लेकिन उनकी दोस्ती भी तो कमजूर थी ना, सर, बिना भरोसी की दोस्ती और बिना आत्मा का शरीर, मतलब कहां से आ रही आपके अंदर इतनी नेगटिविटी, दिवान जी? कोई शहर में बना ने, नी, सर, कोई दोस्त नहीं बना, सर, अम मानते हैं कि हमसे गल्ती हुई है, बहुत बड़ी गल्ती हुई है, बढ़ी गल्ती नहीं दिवान जी, पाप कहते हैं इसे, हाँ ठीक पात सुन तो दीजे एक सवाल का जवाब दीजे एक औरत के जीवन में सबसे important चीज क्या होती है बोजय बोले क्या होती है उसकी पहचान नहीं सर उसका घर उसका पती उसकी घर गरस्ती सर जस सोचे अगर हसीना मैडम की जीवन में कोई आ जाये उनकी शादी हो जाये उनका पती हो पच्चा हो तो तो सर कहां वक्त मिलने वाला है उनको कहां वो बे फिजूल की थाने को जीतने की लड़ाई लड़ने वाली है तो सर अगर एक बार अपना पती अपना बच्चे उन सब में बिजी हो गई तो तो क्या क्या दिवान जी तो सर आपको बस इतना करना है कि आपको हसीना मैडम को शादी के लिए मनाना है अगर एक बार हसीना मैडम की शादी हो गई तो हमारे रास्टे से हमेशा के लिए काठा साफ और ये थाना पूरा आपकी अंडर में ग्रेट शादी जो एक दिन सभी को करनी है जी सर और शादी के बाद ऐसे कॉंपटीशन पे ध्यान किसका जाता है दिवान जी बिल्कुल और एक बार शादी हो गई तो कौन ऐसे पचडों में पड़ेगा ना राइट सर अरे इसे कहते है ना पॉस्टिव प्लान अरे अब तो मानिये कोशिश करें तो कुछ अच्छा सोच सकते हैं आप तो मतलब अगर दीदी के आने से पहले हसीना मलिक की शादी हो जाती है तो वो जाएंगी हनीमून अपने पती के साथ और पापा और दीदी की नजरों में स्थाने का अकेला सच्चो होंगा मैं अरे दीवान जी इसी बात पे क्षची दे दीजिए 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 नई सर छोटी सी नई सर पिन्नी सी ना अरे आईये ना दीजिए अजिए आप शादी क्यों नहीं कर लेते हैं फिर नाइटे बात आप हमें रास्ते से अटाना चाहते हैं अशीना मलिक को इससे कहते हैं आप प्लैनिंग दीवान जी तो फाइल ठीक से नहीं रखते हैं ये लोग तू गई नहीं? का है? का बोलना है? बाडम सार ने जब से ये केज दिया ना मुझे बहुत खराब लग रहा है माडम क्योंकि मुझे आप जैसा बनना है आप नहीं बनना है करिश्मा सिंग एक ही है और एक ही रहेगी मुझे नहीं समझा रहा मैं क्या करूँ, कैसे करूँ, क्या स्टार्ट करूँ मैं क्या करूँ मानम तुम सबसे पहले तो शान्त हो जाओ और एक बात अच्छे से जान लो कि कोई किसी की तरह बन भी नहीं सकता है संतू यह संभव है अगर ऐसा होता तो हम सब के रूप एक नहीं होते हैं हम सब अलग-अलग काहे हैं क्योंकि भगवान ने हम सब के रंग स्वरूप अलग-अलग करके हमको भीजा है ताकि अपना एक अलग अस्थित्व है अपनी अलग एक पहचान है अपना अलग एक रूप है जो दुनिया के सामने आना चाहिए और जो आएगा शायद इसलिए मेडम सर ने तुमको ये केस दिया संतू ताकि तुम स्वत्तन रूप से इस केस को सॉल्फ कर सको और दुनिया को दिखा सको कि तुम अकेली सक्षम हो इस केस को सॉल्फ करने के लिए और तुम किसी से कम नहीं हो समझे हमारी बात बाकि जब तुम ये केस सॉल्फ कर लोगी तो तुम्हारे साथ कुछ अच्छा होगा तो हम से ज्यादा खुश कोई नई होगा संतु ने ये समय बलकुल भावुकोने का मिया संतु तुम इधर आँ हमर साथ यह देखो यह देखो चाजची को देखके लगा था कि ये सोशल मीडिया पर होगी पर ये सोशल मीडिया पर है उमारे आगों के सामने पर यह हमारे लिए बहुत बड़ा हल्प बन गया संतू कि जब हमने थोड़ा जाचा तो हमें पता चला यह बाग कई अपनी बेटी से बहुत जादा करीब है और जान छड़कती है उस पर तो अगर हम तुमारी जगवा होते ना संतू तो अपनी जाच परताल इसी केंद्रबिंदू से करते केंद्रबिंदू, सेंटर पॉइंट सेंटर पॉइंट हम उसके घर जाते, हम पता लगाते, आसपड़ोसी से पूछ थे, पूरा पुरानी खाल उटेड़ते हो सकता है हमारे हाथ में नया अंकुराता जो असली जड़ होता इस समस्या का, क्या समझे समझ गई मैदम तो फिर काम पर लगो लव यू, लव यू हे बगवान, सब कुछ जल्दी से फिर से पहले जैसा कर दीजे हसीना मैडम मोगरिष पर मैडम के पैच अप करा दो, प्लीज, कोई तो रस्ता निकालिए, प्लीज, प्लीज, प्लीज जाओ न, अब जहन, जहन अरे भाईया, कितनी बार प्लीज बोले हाँ, अरे कितनी मिननते कर चुके हैं सबको, लेकिन किसी को पड़ी ही निये पता निये हसीना सबके कान में क्या बोल जाती है, सबका दिमाग ही फिर जाता है, सब लड़का धूनना ही बंद कर देते प्लीज भाईया, प्लीज, आप तो कोई ठंग का लड़का धून के दीजे हमारी हसीना के लिए, हाँ ठून दीजे, ठून दीए मैडाम, ऐसा कंचे लड़का ठून के निकाल आ है कि लेफ्ट साइड से प्रफाइल दे्खेंगी तो कहेंगी अरे, ये तो ρितिक, राइट साइड से प्रफाइल देखेंगी तो कहेंगी अरे, रणवीर सिंग, फ्रंट से अच्छे, बैक से आजाए, आते हुए संजे, जाते हुए रणवीर. अरे, लेकिन रणवीर, कि तो शादी हो चुकी है ना? इसी लिए तो जाते हुए बोला. अच्छा, लेकिन करेक्टर हीरो जैसा है या फिर नमाजुद दिन? अरे, तो इंतजार की इस बात का बात को आगे बढ़ाईए, बस. बात आगे बढ़ाईए? बात आगे बढ़ तुकी है मैडम? मैंने उसे आपके घर का एड्रस दे दिया है, डड़का आप से मिलने आपके गर आता ही होगा. अच्छा? बिलके जाज परक लिजे, समझ में आए तो टोकें टिका दीजेगा. ठीके टोकें? अरे, नेक वेक कुछ हाथ पर रख दीजेगा, लड़का हाथ से नहीं जाएगा. अच्छा, समझ गए, समझ गए. अरे, घंटी बजी, लगता है लड़का आगया. मेरा भेजा हुआ लड़का? हाँ, बात में बात करते हैं वहीं, वह आ गया है लगता है, हाँ? अच्छा माजी. अच्छा माजी. अच्छा माजी. अच्छा माजी.